अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Habib ur Rahman beg है। Solar panel installation with mirrors. अगर आप अच्छे तरीके से solar panel लगाना चाहते हैं और ऐसी फिटिंग करना चाहते हैं जिससे आपको बिजली डबल मिले तो ये वीडियो आपके लिए। वीडियो कंप्लीट देखें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल SUBSCRIBE नहीं किया, SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको solar से रिलेटेड हर तरह की वीडियोस मिल जाया करें, उन्हें आप देखें, आपको इंफॉर्मेशन भी मिलेगी, नई से नई जो टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उनके बारे में पता चलेगा और आपकी काफी बचत हो जाएगी और आपकी एफिशिएंसी जो solar की है वो भी बढ़ जाएगी। ठीक है, क्योंकि मैं solar panels मैन्युफैक्चरर के बारे में पढ़ता भी रहता हूं और इंस्टॉलेशन में भी देखता हूं कि कैसे इंस्टॉल हो रहा है और कैसे एफिशिएंसी ज्यादा से ज्यादा बढ़ती है। ठीक है जी, अब आप आ जाए जी, solar जो लोग लगाते हैं वो कितनी तरह solar लगा सकते हैं। solar आमतौर पे जो Pakistan के अंदर लग रहा होता है ना, वो तो आपको पता है एल टू स्टैंड के ऊपर लगता है। एल टू स्टैंड मीन्स कि ऐसा स्टैंड, ये ये देखिए ना, इस तरह से लगते हैं Pakistan के अंदर। एल टू स्टैंड मीन्स कि ऐसा स्टैंड जिसके ऊपर दो अदद solar panel लगते हैं। आमतौर पे पाँच सौ अस्सी या पाँच सौ नब्बे वाट के solar panel जो होते हैं ना, उनको आप इस तरीके से एल टू के स्टैंड के ऊपर लगाते हैं, यानी दो पैनल लगते हैं। और एक होता है L three stand. L three का स्टैंड का मतलब होता है जिसके ऊपर तीन अदद solar panel लगे। आपको एक चीज तो पता ही होगी कि पिछले डेढ़ सालों के अंदर अंदर solar panel पांच गुना सस्ते हो गए हैं। जो सत्तर हजार रुपए की पांच सौ पचास वाट की solar panel की प्लेट थी वो इस वक्त तेरह चौदह हजार रुपए की हो गई है। और हो सकता है कि अगले एक महीने या दो महीने के अंदर अंदर ये जो चौदह हजार की प्लेट है ये गिरते गिरते हो सकता है आठ हजार या नौ हजार की हो जाए। यानी कि पर वाट आज अगर चौबीस पच्चीस रुपए पर वाट पे आ गया है तो हो सकता है कि अगले एक महीने बाद ये solar panel चौदह पंद्रह रुपए वाट के हिसाब से आपको मार्केट में मिले। जितने भी टॉप के ब्रांड है दुनिया के, जितने भी टॉप के ब्रांड है, चाहे वो जापानी ब्रांड है, चाहे वो अमेरिकन ब्रांड है, चाहे वो इसके तुर्की के बने हुए ब्रांड है, चाहे वो यू के के ब्रांड है, चाहे स्वीडन के हैं, चाहे वो चाइना के हैं, चाहे वो कोरिया के ब्रांड्स हैं, और हत्ता के हर कंट्री के अंदर अब solar panel सस्ते हो रहे हैं। उसकी रीजंस क्या है? उसकी रीजंस और भी कई हैं। सिर्फ यही नहीं है कि solar panel बहुत एक्सेसिव प्रोडक्शन हो गई थी और यूरोप के अंदर उन्होंने लेने से इनकार किया, इंडिया वालों ने लेने से इनकार किया। इसके अलावा और जो रीजन ये है कि नई से नई टेक्नोलॉजी आ रही है। ये देखिए इस तरह से solar का स्मार्ट फ्लावर ये आ गया, ठीक है। solar का स्मार्ट फ्लावर ये बेसिकली यूरोप की एक प्रोडक्ट है जो कि अब चाइना के अंदर भी मैस प्रोडक्शन शुरू होगी इसकी solar स्मार्ट फ्लावर की। ये solar स्मार्ट फ्लावर पोर्टेबल है। पोर्टेबल मींस कि इसको जब मर्जी आप फोल्ड करें ऑटोमेटिकली, और फोल्ड करके आप किसी भी Pakistan के अंदर लोडर रिक्शा होता है ना, चिंगची रिक्शा, लोडर रिक्शे के ऊपर रखें आप, इधर से उधर ले जाए, या किसी भी छोटे मजदा ट्रक के ऊपर रखें उसको इधर से उधर ले जाए। यानी खास तौर पे ऐसे लोग जो किराए के मकानों में रहते हैं ना, उनके लिए बड़ा फायदेमंद है ये solar का स्मार्ट फ्लावर। ये हत्ता कि इसके अगर जमीन के ऊपर रखना हो जमीन पे भी रख सकते हैं, आप छत पे रखना चाहे छत पे भी रख सकते हैं। और इससे बिजली आपको एक्स्ट्रा पैदा होगी, क्योंकि जैसे सूरजमुखी होता है ना, जैसे जैसे सूरज निकलेगा, जैसे जैसे डायरेक्शन चेंज करेगा, उसी तरह ये solar स्मार्ट फ्लावर चेंज करता रहता है अपनी डायरेक्शन। ये यानी ईस्ट से, यानी कि मशरिक से जब सूरज निकलता है तो ये मशरिक की तरफ होता है, और बाद में घूमता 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 साउथ की तरफ जाता है, साउथ से फिर एंड पे वेस्ट की तरफ चला जाता है, इस तरह करके है। अब दूसरी चीज ये कि अपलिफ्ट स्ट्रक्चर भी होता है। हमारे कंट्री में अपलिफ्ट स्ट्रक्चर लगाने का भी बहुत फैशन चल पड़ा है। अपलिफ्ट स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि बड़े बड़े गार्डर और टी आयरन जो होती है ना, उसके ऊपर ये लोग solar panel फिट करते हैं। वो खासतौर पे वेल्डर आठ फुट से लेके दस फुट ऊंचाई तक वेल्डर जो होते हैं वो solar panels के लिए लोहे के गार्डर लगाते हैं, छत के अंदर पेच लगा के। छत के अंदर पेच लगाएंगे, यानी आपका जो लेंटर होगा उसके अंदर चार चार इंच के पेच लगेंगे ड्रिल मशीन से, और वो जो गार्डर होंगे उसके ऊपर फिर एक पूरी छत बनेगी और उसके ऊपर फिर solar panel लगेंगे। ये दूसरा तरीका है। इसमें कोशिश ये करनी चाहिए कि किसी अच्छे बंदे से आप लगवाएं, किसी अच्छे मतलब जो वेल्डर हो ना उसे ये डायरेक्शंस का पता होना चाहिए। जो solar का इंस्टॉल करने वाला स्पेशली इलेक्ट्रीशियन है या इंस्टॉलर है या इंजीनियर है, वो सबसे पहले उस घर में जाके डायरेक्शन को देखे कि कौन सी डायरेक्शन में सूरज है। आमतौर पे साउथ वाली साइड होती है और लाहौर के अंदर जो डिग्री है ना वो पंद्रह डिग्री है, इस तरह से पंद्रह डिग्री के ऊपर लोग solar panel साउथ वाली साइड पे लगाते हैं और दस से बारह फुट ऊंचा आप solar लगा सकते हैं। यानी एक साइड से दस फुट, एक साइड से आठ फुट, आठ से दस फुट कर लेना। एक साइड ऊपर वाली साइड दस फुट होगी, नीचे वाली साइड आठ फुट होगी, या ऊपर वाली साइड आठ फुट होगी, नीचे वाली साइड छह फुट होगी। तो इस तरह करके कोई पंद्रह सोलह डिग्री का वो एक एंगल निकलता है साउथ वाली साइड पे। इस पे भी आप लगाते हैं, इससे भी आपको ज्यादा से ज्यादा बिजली पैदा होगी। तीसरा जो तरीका होता है रोटेटेबल। रोटेटेबल जैसे स्मार्ट फ्लावर था उसी तरह रोटेटेबल आप एक स्पेशल किस्म का एक स्टैंड बनवा सकते हैं, वो भी आप वेल्डर से बनवाएंगे। जैसे जैसे सूरज मूव होगा उसके ऊपर सेंसर लग जाता है। सेंसर फिट होने से ये होता है कि सूरज को सेंस करता है, जैसे जैसे सूरज मूव करता है वैसे आपका solar का जो स्टैंड है वो मूव करता जाता है, मूवेबल solar स्टैंड। और अगली जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं that is very new, उससे आपकी इलेक्ट्रिसिटी डबल हो जाएगी, आपकी solar की प्रोडक्शन डबल हो जाएगी, दो गुना हो जाएगी। वो क्या करना है, आपने solar panels को वर्टिकली इस तरह से लगाना है, इस तरह से, ये जो नजर आ रहा है वर्टिकल solar panels, ये बिल्कुल सीधे खड़े हैं। इस तरह से आपने solar panel को लगाना है और उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे आपने शीशे, मिरर होते हैं ना, ये आपको Pakistan में इस वक्त सौ डेढ़ सौ रुपए फुट के हिसाब से मिरर मिल जाते हैं। आपने क्या करना है कि उसके बिल्कुल सामने शीशे खड़े कर देने हैं, चाहे दीवार के साथ लगा लें शीशे या कोई और चीज, उधर ईंटों वाली दीवार बनवा लें, उसके साथ आप शीशे फिक्स करवा लें। इधर solar panel है, उसके बिल्कुल सामने चार फुट या पांच फुट छोड़ के आपने मिरर लगा देना है। मिरर का फायदा ये होगा कि आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो डबल हो जाएगी। जो छह सौ वाट का solar panel है वो बारह सौ वाट आपको बिजली बना के देगा। देखिए ये है, ये आपको ये भी नजर आ रहा है। इस तरह से भी आप मिरर लगा सकते हैं, जैसे ये इस बंदे ने लगाया हुआ इस तरीके से लगाया। इंडिया के अंदर तो बहुत ज्यादा ये चल रहा है, चाइना के अंदर बहुत ज्यादा ये चल रहा है। लोग इस तरह के जुगाड़ लगा रहे हैं, जुगाड़ लगाने से ये फायदा हो रहा है कि उनका अगर असल में solar सिस्टम पांच किलोवाट का है तो बिजली को बना रहा है दस किलोवाट। तो आप भी ये कर सकते हैं कि अगर आपके घर पे छत छोटी है और आपका बजट कम है, अभी भी आप देख लें solar panel चौदह पंद्रह हजार रुपए का एक मतलब प्लेट आती है साढ़े पांच सौ वाट की, और जब तक ये solar panel पांच हजार रुपए की एक प्लेट नहीं हो जाती, यानी कि और तीन गुना नीचे नहीं हो जाती, तब तक हर बंदा नहीं लगवा सकता। मैं यही रिकमेंड करता हूं। और दूसरी चीज एक और है, solar panel की प्रोडक्शन भी बहुत ज्यादा हुई है और Pakistan के अंदर आपको पता ही है जिन लोगों के पास बेशुमार पैसा है वो क्या करते हैं, वो जो भी उन्हें चीज ऐसी नजर आती है उसके अंदर वो पैसा सारा फेंक देते हैं और इंपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। चीनी महंगी होती है Pakistan में तो लोग बाहर से चीनी इंपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। इधर चावल महंगा होता है तो बाहर से चावल मंगाना, हालांकि Pakistan के अंदर चावल बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होता है, हम एक्सपोर्टर हैं, लेकिन लोग क्या देखते हैं जिस चीज की ज्यादा डिमांड होती है, जैसे इन्वर्टर्स की डिमांड थी, पैनल्स की डिमांड थी, तो हर बंदे ने solar panel, solar inverter import करने शुरू कर दिए। और जो इन्वर्टर उनको चाइना से पचास हजार रुपए का मिलता था, इधर आके उन्होंने पांच पांच लाख रुपए में सेल किया। जो इन्वर्टर मतलब, और वारंटी भी कोई इतनी नहीं देते। जब वो जून जुलाई के अंदर कई लोगों के, हमारे कई इंस्टॉलर्स हैं, कई इलेक्ट्रिशियंस हैं, वो बेचारों ने solar panel इंस्टॉल किए और बाद में इन्वर्टर जल गए गर्मी की वजह से, क्योंकि हीट वेव आई Pakistan के अंदर। जब वो इन्वर्टर की वारंटी लेने के लिए गए तो वो जो कंपनी थी जिन्होंने एक एक दफ्तर भी यहाँ खोला हुआ था, उन्होंने वारंटी उनको सही तरीके से नहीं दी। तो मेरा मतलब ये है कि वो बेसिकली वो चाइना की डायरेक्ट कंपनी नहीं थी, बल्कि इधर का ही कोई इंपोर्टर था, उसने दफ्तर खोला हुआ था और वो कहता था जी मैं वारंटी दूंगा, लेकिन उसने वारंटी अच्छे तरीके से नहीं दी उन चीजों की, तो प्रॉब्लम हुई है। अब अगली चीज आ जाए, लोंजी का himo nine भी आ रहा है और लोंजी का हाइमो एक्स टेन भी आ रहा है। एक्स टेन भी आ रहा है। तो ये परसों कराची के अंदर एक तकरीब हुई है जिसके अंदर वो लॉन्च हुआ है लोंजी का हाइमो एक्स टेन, और तकरीबन डेढ़ से दो महीने के अंदर अंदर आपको नवंबर के अंदर लोंजी का himo nine भी नजर आएगा और इंशाल्लाह लोंजी का हाइमो एक्स टेन भी नजर आएगा। तो इससे आप solar लगा सकते हैं। अगली चीज जो मैं बताना चाहता हूं solar panel installation में, वो है कि solar की टाइल्स भी आ गई मार्केट के अंदर। solar की जो टाइल्स हैं वो आप छत के ऊपर वाली साइड में लगाएंगे, उससे ये होगा कि छत जो है उसके अंदर जितनी भी गर्मी आएगी, जितनी भी सनलाइट आएगी, उसको वो एब्जॉर्ब करेगा। एब्जॉर्ब करके उसकी तारों के जरिए से बिजली पैदा होगी और ये है सारा सिस्टम। और फिर फ्लेक्सिबल solar panels और फोल्डेबल solar panels भी आ गए हैं मार्केट के अंदर। फ्लेक्सिबल और फोल्डेबल solar panels का फायदा ये है कि आपने गाड़ी के ऊपर लगाना है, आपने ट्रक के ऊपर लगाना है, आपने इवन चिंची रिक्शे के ऊपर लगाना है, या आम रिक्शा जो होता है उस पर लगा लें, या मोटरसाइकिल के ऊपर एक लोहे की छत लगा के उसके ऊपर आप फ्लेक्सिबल solar शीट लगा सकते हैं। उससे ये होगा कि दिन के टाइम अगर आपने अपने कॉलेज जाना है, पढ़ने जाना है, यूनिवर्सिटी में जाना है, कॉलेज में जाना है या अपने ऑफिस जाना है, तो दिन के टाइम जब आप सुबह आठ बजे निकलेंगे तो सूरज की रोशनी होती है, सूरज निकल चुका होता है। और Pakistan एक बड़ा खुशनसीब कंट्री है, बड़ा लकी कंट्री है कि यहाँ पे तकरीबन सोलह घंटे तक सूरज रहता है, सोलह घंटे सनलाइट रहती है। और हम अपने कंट्री के अंदर गाड़ियां भी solar शीट्स पे चला सकते हैं। हम गाड़ियां, मोबाइल, मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, गाड़ियां चला सकते हैं, अपने लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं, अपनी जो ये कहते हैं ट्रक्स को चला सकते हैं, अपने शिप्स को चला सकते हैं, हर चीज हम solar के ऊपर चला सकते हैं।